Hey guys, very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, यहाँ पर जो भी सुबह का काम है वो हो गया था दीपाली का। अभी हम लोग बैठे हैं यहाँ पे, धनिया पत्ता वगैरह तोड़ रही हूँ मैं और उसके बाद दीपाली जो है वो प्याज और टोमेटो काट के देगी। मुझे ना आज कुछ स्पेशल बनाना है, वो आपके साथ शेयर करूँगी ही आगे, जो भी होगा वो। आज मैं बनाने वाली हूँ मलाई कोफ्ता, उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आज थोड़ा सा स्पेशल बनने वाला है। यहाँ पर मैंने लिया है तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता मैंने डाल दिया है कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल के, और उसके बाद मैंने ये दालचीनी ली है, उसके बाद लौंग, इलायची और थोड़ी काली मिर्च ली है। तो ये मैं डाल रही हूँ खड़े मसाले इसमें तेल में और फ्राई कर लूँगी उसको। उसके बाद उसमें ऐड करूँगी अपना प्याज जो कटा हुआ है, बारीक नहीं कटना है, ऐसे ही लंबा लंबा काटना है, थोड़ा सा मोटा मोटा सा, तो बस वो डाल दूँगी। और उसके बाद मैं थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी उसमें और उसे अच्छे से भून लेना है। ये हम लोग मसाला इसलिए ग्रेवी के लिए बना रहे हैं, ये मसाला हम लोग ग्रेवी के लिए आ, मसाला ये बन रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने ऐड किया है और बस इसे अच्छे से भून लेना है। उसके बाद उसमें टोमेटो भी ऐड कर देने हैं। तो बस ये जो मसाला है हमें बाद में आ, पीसने के लिए रेडी करके रख देना है। तो ये जो मसाला है हम ठंडा होने के लिए रख देंगे मसाला बन जाने के बाद, और पीसने के लिए रेडी हो जाएगा ये मसाला। और एक मज़े की बात बताती हूँ आपको कि मसाला हम लोगों ने बना तो लिया बट लाइट नहीं थी। हम लोग इतने देर से लाइट का वेट कर रहे थे और आज दीपाली के भाई को हम लोगों ने खाना खाने के लिए भी बुलाया था क्योंकि उसका बर्थडे था। पहले दिन लाइट नहीं थी तो उसका बर्थडे हम लोगों ने ऐसे ही मनाया, मतलब लाइट नहीं थी और सडनली जब उसका केक कट करने के टाइम लाइट आई तो हम लोगों ने नाश्ते में ही काम चला लिया। फिर उसका खाना रह गया था तो इसी वजह से आज खाने के लिए बुलाया था उसे। तो हम लोग कुछ स्पेशल बनाने वाले थे उसके लिए। तो ये हम लोग मलाई कोफ्ता मैं बनाने वाली हूँ और उसके बाद मैं बनाने वाली हूँ गार्लिक बटर नान। तो गार्लिक बटर नान की रेसिपी आपको दीपाली के चैनल पे मिल जाएगी, उसने शेयर की है। और यहाँ पर मैंने आपके साथ मलाई कोफ्ते की रेसिपी शेयर की है। मम्मी खरबूज काट रही थी तो मैंने थोड़े से खरबूज खा लिया और फिर अपने कामों में लग गई और दोबारा से।
हे गाइस, आज मैं आपके साथ Mamaearth के बॉडी वॉश फॉर किड्स का review शेयर करने वाली हूँ। और ये जो बॉडी वॉश है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है आजकल मुझे। ये मैं आद्विक के लिए यूज़ कर रही हूँ और ये आप टू इयर्स प्लस बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हो। और ये जो बॉडी वॉश है ना, ये ब्रेव Blueberry बॉडी वॉश है और इसमें आपको 300 हंड्रेड एम एल क्वान्टिटी मिल जाती है। काफ़ी अच्छी क्वांटिटी इसमें आपको मिल जाती है। ये काफ़ी दिन तक चल जाता है। एक बार आप अगर परचेस करते हो ना, काफ़ी दिन तक आपका चल जाता है। ये S L S S L E S paraben free product है। और वैसे भी Mamaearth के जो प्रोडक्ट है ना, वो केमिकल फ्री प्रोडक्ट है, मतलब कोई भी हार्मफुल केमिकल इसमें एडेड नहीं होते हैं। और आप लोगों को पता ही है कि मैं Mamaearth के प्रोडक्ट काफ़ी दिनों से बच्चों के लिए मेरे यूज़ कर रही हूँ और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल एडेड नहीं होते हैं, इसी वजह से आपके बच्चों के लिए कुछ भी हार्म नहीं करते हैं। और इस बॉडी वॉश में blueberry extract and oat proteins है, तो ये आपके बच्चों की स्किन को स्मूथ और सॉफ्ट बना देता है। थोड़ी सी क्वांटिटी में आपको इसे लूफा पे लेना है और बस आप देख सकते हो कितना ज़्यादा झाग करता है ये। और इसको यूज़ करने से आपके बच्चों की स्किन बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाती है, स्मूथ हो जाती है, सॉफ्ट हो जाती है। और आपको आपके बच्चों के लिए ऐसे ही Products यूज़ करने चाहिए जिससे आपके बच्चों की स्किन रफ ना हो। वैसे Mamaearth जो ब्रांड है वो इंडियन ब्रांड है, वोकल फॉर लोकल, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। अगर आपको इस प्रोडक्ट को परचेस करना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है आपके लिए। अगर आप मेरे लिंक से परचेस करते हो और वो भी Mamaearth की वेबसाइट से परचेस करते हो तो मेरा कूपन कोड यूज़ करना मत भूलिएगा, कंचन ट्वेंटी ट्वेंटी वन। वो आप अगर कूपन कोड यूज़ करोगे तो Mamaearth की वेबसाइट पे आपको एक्स्ट्रा ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा इस प्रोडक्ट पे। और ये प्रोडक्ट इजीली अवेलेबल है Amazon, first cry and Mamaearth की वेबसाइट पे। और हाँ, दोबारा से बता रही हूँ, Mamaearth की वेबसाइट पे अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हो तो Mamaearth की वेबसाइट पे आपको इस प्रोडक्ट पे और ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा। और मेरा कूपन कोड यूज़ करना मत भूलिएगा।
अगर हम लोग Mamaearth की गुडनेस रिपोर्ट को देखते हैं ना, तो इन्होंने एक लाख से ज़्यादा ट्रीज प्लांट किए हैं और 1135 मैट्रिक टन प्लास्टिक रिसाइकल किए हैं। और उसके साथ साथ उन्होंने जो कोविड हीरोज है उनको पचास हज़ार से ज़्यादा सैनिटाइज़र प्रोवाइड किए हैं और उसके साथ साथ उन्होंने बीस हज़ार से ज़्यादा क्लॉथ मास्क भी उनको प्रोवाइड किए हैं। तो ये भी बहुत अच्छी बात है इनकी। और एक बात इनकी कि इन्होंने अपना रिसेंटली ही Mamaearth का एक ऐप लॉन्च किया है, जो ऐप आपके लिए है, मतलब बहुत सारे डिस्काउंट उसमें मिल जाएंगे। तो उस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप चेक कर लेना।
यहाँ पर मैंने कोफ्ते बनाने के लिए आलू लिए हैं, पांच आलू बॉईल किए हुए। उसके बाद मैंने उसमें हरी मिर्च का पेस्ट डाला है थोड़ा सा, हरी मिर्च आप काट के भी डाल सकते हो। और काजू नहीं थे, मेन तो काजू नहीं थे, तो इसी वजह से मैंने वो ग्रेवी में भी काजू नहीं ऐड किए और यहाँ पर भी नहीं किया। और लॉकडाउन की वजह से दुकान भी बंद थे ना, तो इस वजह से लाना भी नहीं हुआ बाहर से, तो ऐसे ही काम चला लिया, जुगाड़ू है ये वाला। तो उसके बाद मैंने किशमिश उसमें ऐड किए हैं और यहाँ पर ये पनीर मैं ले रही हूँ। तो पनीर आधा पाव लेना है आपको, इतने आलू के लिए आधा पाव पनीर लूँगी। मतलब ये छोटे छोटे पाँच आलू थे घर पे, मतलब ज़्यादा कुछ भी नहीं था, जो था उसी में हम लोगों ने काम चला लिया। आपको मैं सिर्फ दिखाने के लिए दिखा रही हूँ, आप काजू ऐड कर देना पक्का आपके घर में हो गए तो। तो यहाँ पर मैंने आधा पाव पनीर लिया है, बस ये पनीर मैं कद्दूकस करके उसमें डाल दूँगी। तो इसे आपको अच्छे से मिक्स करना है। आपको इसमें क्या-क्या ऐड करना है वो भी आपको बता देती हूँ। तो आपको इसमें ऐड करना है, ये सब कुछ हो जाने के बाद नमक ऐड करना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद आपको ऐड करना है जीरा पाउडर, जो भुना हुआ जीरा होता है ना, उसका पाउडर बना के उसमें ऐड कर देना है और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद उसमें मैदा ऐड करना है। इतने आलू के लिए मैंने दो चम्मच, बड़े-बड़े चम्मच मैदा लिया था, तो दो चम्मच मैदा ऐड कर देना है इसमें। और अच्छे से बाइंडिंग के लिए होता है मैदा, बाकी कुछ नहीं। अगर आप वैसे ही आलू डाल दोगे तो वो चिपक जाएगा और अच्छे से तेल पकड़ लेगा, तो इसी वजह से मैदा ऐड कर देना है। इतने के लिए मैंने दो चम्मच
मैदा ऐड कर दिया था। और इसको ना कोटिंग करनी है आपको इसकी मैदे की, तो बाद में कर देना। यहाँ पर मैंने कोफ्ते बना लिए हैं, मतलब जो जो ट्रिक है वो आपको बता रही हूँ, जैसे चिपकने नहीं चाहिए उसके लिए कोटिंग कर देनी है। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है और ज़्यादा ऑयल नहीं डालना, थोड़ा सा ही, मतलब जितने में आपके कोफ्ते बन जाए उतना ऑयल डाल देना है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने तक वेट करना है। यहाँ पर आ, मैंने कोफ्ते लिए हैं, अभी इसे फ्राई करने के लिए डाल दूँगी कढ़ाई में। जब ये गर्म हो जाएगा ऑयल, तो गर्म ज़्यादा हुआ भी नहीं था, मैंने देखो डाल भी दिया तो तब पता चला कि गर्म नहीं हुआ है, फिर मैं रुक गई थी और फिर बाद में डालना था। तो गर्म ज़्यादा होने देना तब जाके डालना और कोटिंग ज़रूर करना। तो यहाँ पर देखो ये मैंने डाल दिए हैं कोफ्ते और उसके बाद अच्छे से उसे फ्राई कर लूँगी और ज़्यादा चलाना नहीं है आपको। जब ये अच्छे से नीचे से हो जाए तब जाके चलाना है। और बस यहाँ पर आप देख सकते बिल्कुल गुलाब जामुन जैसे कोफ्ते बने हैं और उसी की जैसे कलर भी आया है। यहाँ पर हमारे कोफ्ते बनके रेडी है। तो ये जो ऑयल है ये ज़्यादा हो गया था तो मैंने ये कढ़ाई से निकाल लिया। अभी हमें इसमें ही ग्रेवी बनानी है। तो जो हमने वो ग्रेवी के लिए बना के रखा था ना, तो वो हमने पीस लिया था। और ये नहीं था, क्या बोलते हैं, लाइट नहीं थी तो दीपाली ने सिलवट्टे पे पीसा था, तो इसका कलर इसी वजह से ऐसा आया है, नहीं तो इसका कलर बिल्कुल रेड रेड सा, क्योंकि टोमेटो की वजह से रेड रेड सा आता। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में ऑयल में जीरा डाल दिया है और उसके बाद मैं इसी में कड़ मतलब गैस बंद कर दिया है मैंने, नहीं तो ये जल जाता, अपना मिर्च पाउडर जल जाती। तो इसी में मैंने धनिया पाउडर, गरम मसाला थोड़ा सा, और उसी में मैंने हल्दी डाल दी है और उसी में मैंने मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। तो ये ऑयल में ही डाला है। उसके बाद मैंने जो पेस्ट बना के रखा था, वो दीपाली ने जो पेस्ट बना के रखा था वो मैंने उसमें ऐड कर दिया है। और बस इसे अच्छे से चलाना है। वैसे भी ये भुना हुआ ही पेस्ट रहता है, बट थोड़ी देर ही चलाना है और उसके बाद आपको उसमें पानी ऐड कर देना है, गर्म पानी ऐड कर देना है और ऊपर से नमक ऐड कर देना है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और उसमें मैंने मलाई भी डाली थी, वो घर की मलाई थी तो इसी वजह से, मतलब ताज़ी मलाई थी ना, तो इसी वजह से इतने अच्छे से वो फैली नहीं। इतना जुगाड़ू हम लोगों ने काम करने के बाद भी मलाई कोफ्ता इतने अच्छे से टेस्टी बना था ना, आपको क्या बताऊँ। काजू भी नहीं थे, काजू के बिना हमें काम चलाना पड़ा। फ्रेश क्रीम नहीं था, अगर आपके पास फ्रेश क्रीम हो तो फ्रेश क्रीम ऐड करना, नहीं तो आप मलाई भी ऐड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, बहुत ही टेस्टी। और उसमें हम लोगों ने सिलवट्टे पे भी पीसा था, तो ये सब जुगाड़ू काम था, फिर भी बहुत ही टेस्टी बना था मलाई कोफ्ता। यहाँ पर मैंने कोफ्ते डाल दिए है और कोफ्ते ना आपको जैसे आप खाना खाते हो ना तो उसी टाइम डालना है। यहाँ पर सब लोग खाना खाने वाले थे तो उसी टाइम हम लोगों ने कोफ्ते डाल दिए थे। और यहाँ पर बना रही हूँ मैं garlic butter naan. Garlic butter naan के लिए जो मैंने डो बनाया था तो उसका, तो वो जो रेसिपी है वो आपको गार्लिक बटर नान की, मतलब जो डो बनाने वाली, वो आपको दीपाली के चैनल पे मिल जाएगी। यहाँ पर मैंने सब कुछ कर दिया है, गार्लिक लगा लिया है, लोहिया बना के उसे लिया है, गार्लिक लगा दिया है और धनिया पत्ता लगा दिया है। उसके बाद उसे पलटा के मैंने उस पर पानी ऐड किया है।
और पहला ना पानी ऐड करना भूल गई थी, पानी लगाना भूल गई थी, तो वो नीचे गिर गया था। पानी जब लगाओगे तभी ये चिपकेगा, अदरवाइज़ ये नीचे गिर जाएगा। तो पानी लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। पापा खाने के लिए बैठ गए थे और मैं जल्दी जल्दी करने लग गई थी ना, तो इसी वजह से वो पानी लगाना भूल गई थी। पानी पीछे से पक्का ऐड करना और उसके बाद तवे पर डालना और एक तरफ से होने देना। उसके बाद आपको ऐसे तवा उल्टा करके सेकना है, और जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको, और आप देख सकते हो बिल्कुल होटल जैसा नान बना है, एकदम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाला नान बना है। और इस पर आपको जैसे कि बताया मैंने, कुछ भी नहीं था घर पे अच्छे से, तो बटर भी नहीं था, ये गार्लिक बटर नान है बट बटर भी नहीं था, तो हम लोगों ने घी लगा दिया। तो ये सारा जुगाड़ू काम हो गया, लॉकडाउन वाले चीज़ें हैं ये जो हम लोगों ने बनाई है। जब कुछ अच्छे से घर में नहीं होता है फिर भी अच्छा खाना होता है तो हम लोग ऐसे कुछ बना सकते हैं, वो दिखा रही हूँ आपको। और यहाँ पर ये लेने के लिए आए थे क्योंकि इन्होंने मुझे पहले नहीं बताया था, दोपहर में इनको टाइम मिल गया था तो ये बोल रहे थे कि मैं आता हूँ लेने के लिए। ड्यूटी में थोड़ा सा गैप है तो उस टाइम में मैं आपको लेने के लिए आता हूँ और उस टाइम में ये मुझे लेके गए थे। जब ये ड्यूटी से घर पे आए उस टाइम मुझे कॉल किया कि अभी निकल रहा हूँ, रेडी रहना, और बस उस टाइम मैं रेडी रही और ये आके बस एक घंटे में हम लोग यहाँ से निकल गए। तो बस यही था यहाँ पर, बस वही विदाई का मतलब विदाई की तैयारी चल रही है, पैर वगैरह पड़ना चल रहा है बस। इसके बाद मैं निकल जाऊँगी यहाँ से और आपको अभी नेक्स्ट जो व्लॉग होगा मेरे घर का देखने के लिए मिलेगा। वैसे मम्मी पूना जाने वाली है बीच वाले भाई के पास, तो उसके बाद तो फिर पता नहीं अभी कब जाऊंगी मैं मायके। चला।
बाय
बाय बाय। नाना नानी से मिलने आए हैं हम लोग। चल आणि कशी आहेस तू? चला।
तुमच्या घरी.
याला म्हणतात अद्विक मच्छरदानी।
तू त्याच्यासाठी विचारत होता ना
हो हो, तुझ्यासाठी पण घेऊन येऊ आपण असं। ए, ये लवकर घ्या।
बस वहाँ से निकल चुके हैं और मन नहीं कर रहा है यार निकलने का। इस बार तो बहुत मन लग गया था वहाँ पे और घर पे भी आने के बाद इतना मतलब खला कि आपको क्या बताऊँ। मुझे तो थोड़ी थोड़ी देर के बाद रोना आ रहा था मतलब जब भी काम कर रही थी ना तो एकदम से ऐसे याद आ रही थी घर की। बट क्या कर रहे आना भी था यहाँ पे, अपने कामों में लगना भी था। और वैसे भी मेरे वहाँ पर रहने से मेरे घर वालों से ज़्यादा मेरे देखने वालों को ही प्रॉब्लम हो रहे थे।
गाइस घर पे आ गई हूँ, एक मिनट फ़ैन ऑफ कर देती हूँ, आपको आवाज़ नहीं आएगी। तो घर पे आ गई हूँ और हाँ जो भी मेस है जो भी है घर का वो मैं आपको कल के ब्लॉग में दिखाऊंगी। बट अभी कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा है, मतलब आ गई हूँ घर पे, बस अभी आराम करने का मन कर रहा है सिर्फ। तो चलिए फिर इसके साथ इस ब्लॉग को यही पे एंड करती हूँ। जो सीढ़ियों की धूल है वो देखी नहीं जा रही है मुझसे, इसी वजह से बार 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 वहीं पे आके जा रही है। तो चलिए इसके साथ ही इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। आई होप आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और आप चाहो तो मेरे दोनों चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इसके अलावा मेरे दो और चैनल हैं, आ, उसका लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you all, bye.